राम राम हर्याना बुलेटिन में मैं हूँ दुर्गेश पांजे आपके साथ परधान मंतरे नरेंदर मोदी के प्रसित रेजियो कारिकरम मन की बात के सवे एपीशोड पूरे होने जा रहे हैं सवे एपीशोड का प्रसारन सन्युक्त राष्ट के मुख्याले में भी किया जाएगा इस खास मौके पर माइक्रोसोफ्ट के सहसं स्थापक बिलगेश ने भी पीए मोदी को बढ़ाई दी है इस चर्चित रेजियो कारिकरम में अब तक प्ये मोदी ने 500 से अधिक भारतियों से बात की है जो औसाधारन काम कर रहे हैं इस सवे एपीशोड को एतिहासिक बनाने के लिए खास तैयारिया की गई है इस एपीशोड का लाइव प्रसारन देश भर में चार लाख सेंटर्स में होगा देश भर के विविनस अमाजिक संगठन सिविल सोसाइटी और अन्य संस्थाइबी मन की बात के इस कारिकरम में बड़ी संख्या में भाग लेने वाले हैं यहां तक की विश्व में प्रवासी भारती अभी प्रधान मंतरी के अमन की बात के इस सवे एपीसोड को सुनेंगे वही हर्याना के मुक्यमंतरी मनुहरलाल ने प्रदेश के सभी लोकसबाश शेत्रों में हो रहे विकासकारियों की जमीनी हकीकत की समिक्षा करने के लिए उच्छादिकारियों के साथ प्रबुद्ध लोगों का समवाद करवाने की एक नई पहल शुरू की है ताकि जमीनी स्तर पर शेत्रों में हो रहे विकासकारियों की जानकारी मिल सके इस कड़ी में शुकरवार को मुक्यमंतरी ने अपने सरकारी आवास संत कबीर कुचिर में सुनिपत लोकसभा के प्रबुद्ध लोगों के साथ चार गंटे से अधिक समय तक समवाद कर हलके संबंदिक कारियों और नई प्रस्तावित योजनाओ की जानकारी ली इस दोरान विविन विभागों के उच्चादिकारी भी उपस्थित रहे मुक्यमंतरी ने कहा कि प्रबुद्ध नागरिकों का दाइट्व है कि सरकार की योजनाओ के समझित कारियानवेन के साथ साथ लाभार्थी को सीधा लाग पिले वे ये सुनिश्चित करे इसके अलावा योजनाओ की निगरानी भी करे ताकि किसी भी प्रकार की देरी और भरष्टाचार न हो विकासकारियों में जनभागिता जरूरी है और इलाके की मांग के अनुरूप ही प्रस्ताव भेजे जाए वहीं भारतिय कुष्टी संग के अध्यक शबरज भूशन सुरंट सिंग के खिलाफ देश के नामी पहलवानों का दिल्ली में जनतर मंतर पर धरना प्रदर्शन जारी है पहलवानों के धरने का आज आठवा दिन है ब्रजभूसन सुरंट की रफारी की मांग कर रहे है पहलवान वहीं कॉंग्रेस नेता प्रियंगा गांधी ने भी और दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विंद के जिर्वाल भी पहलवानों से मिले और उन्हें अपना समर्थन दिया ट्रियंगा गांधी ने मिला पहलवान से मुलाकात की और बरजबूसन सुरंण सिंग के इस्तीफे की मांग की मुक्यमंत्री मनुहरलाल फरीदाबाद के दोरे पर रहे सीएम ने फरीदाबाद में ग्रिवेंस कमेट्री की बेच्टक की अध्यक्ष्टा की वहीं इससे पहले मुक्यमंत्री ने फरीदाबाद के सभी पच्टवारियों को टैब वित्रित किया वहीं ग्रिवेंस कमेट्री की बेच्टक में केंध्रिय मंत्री क्रिश्टापाल गुर्जर केमिनेट मंत्री मुल्चंद शर्मा विधायक नरेंद्र गुपता पुरो चेर्मेन नैन पाल रावत पुरो राजनेतिक सचिव अजय गौड और मुक्यमंत्री के ओच्टवार यादो समेट प्रशाशनी कदिकारी मौजूद रहे वहीं इस दोरान सीम ने शिकायतों पर तुरंट एक्शन लिया शिकायत करता वंदना भारदवाज ने 2007 में 209 गज का प्लॉट एचस वीपी से खरीदा था लेकिन विवाग ने प्लॉट का साइज कम कर दिया था और वंदना को 135 गज का प्लॉट मिला मामले में मुख्यमंतरी ने एचस वीपी के प्रशा सक अजीत बाला जोशी को फोन कर तुरंट एक्शन लेने का आदेश दिया और एक सब्ता हमें सही प्लॉट देने का निर्देश दिया वहीं ग्रिवेंस कमेटी में एक शिकायत पर मुख्यमंतरी मनुहरलाल ने एजुकेशन डिरेक्टर डॉक्टर अनसरज सिंग को फोन पर निर्देशित किया और कहा कि निजी स्कूलों की और से किताबों की मर्मानी पर हर्याना सरकार सक्ती करेगी और पॉलिशी बनेगी कुल 14 ग्रिवेंस आज की मिटिंग में थी आज इसमें से दो ग्रिवेंस तो कुछ विशाया भी डिसाइड नहीं हो पाए अगली मेटिंग के लिए पुस्वन किया उसको और बाकी बारा में जो निरने दे दी है उसके अंदर एक जगा तो नौदा माजरी जो सेक्ट उनिंचास उस वहाँ पर स्टीपी जो है वह पास्ट यहां स्टीप लगाया जागा ताके वहां की समस्या है पर्मेंट हल निकला जा सके एक स्कूल की जो कंप्लेंट आई थी जिसके अंदर खिसी बच्चे को एडमीशन देने के लिए विवावक जो गय तो उन्होंने फीस ले लिए और बाद में कुछ बच्चे का अडमीशन नहीं हुआ तो उन्होंने फीस देने से मना किया लेकर उने का या तो फीस वाफिस करें धागी करें घ्रावार निकालता तो उन्होंने लेकिन अगर ही नहीं है वेटिंग लिस्ट में है तो उसकी फीस रखने कर अनुका लिकार नहीं इक क्यों करने के लिए और बल्क में रगाते हैं ताके अधिकारी जो हो प्रिशान रहें ऐसा ग्रूप भार में आया है कि पिछले छे महिने में उनकी जितनी कंप्लेंट्स आई है अगर किसी एक को नंबर से 20 से ज्यादा कंप्लेंट आती है तो उसको दिवार कर देते हैं उसको जेभी दलाल ने गुरुगराम में ग्रवेंस कमिट्री की डो अलग-अलग बैठक ली ग्रूग्राम में पहली बार जेपी दलाल ने किसी विवाग की स्पेशल ग्रिवेंस की बैठक ली अभी तक ग्रिवेंस की बैठक में तमाम विवागों से जुड़ी शिकायतों को एक साथ सुना जाता था लेकिन पहली बार नगर दिगम से जुड़ी तमाम शिकायतों को अलग से सुना गया कुल मिलाकर मीटिंग में 24 शिकायतों को रखा गया था जिन में तमाम विवागों के अधिकारी भी मौजूद रहे इस बैश्टक में तकरीबन आदी से ज़्यादा शिकायतों का मौके परी समाधान किया गया जबकि बाकी शिकायतों के लिए अधिकारियों को आदेश दिये गए पिछली बार जो गिर्शी की मीटिंग थी तब हमने कहा था कि एक बार जो मौस्पल कॉर्परेशन है चंता से ज़्यादा जुड़ा वाइए वाग है इसकी अलग से इसकायते सुनेंगे और महिने में पहली बार ऐसा हुआ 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 कि दो मिटिंग हम ले रहे थी वह उस्टेलिया में चल रहे गिंतराष्ट्य गीता महत्सों के दोरान इंटरनेशनल कन्वेंशन एंग एक्जिविशन सेंटर सीडनी में गीता पर सेमिनार हुआ इस दोरान मुख्यमंतरी मनुहरलाल ने वर्चुल तोर पर सेमिनार से जुड़कर संदेश दिया सीएम ने कहा कि गीता बिना किसी स्वार्थ के जीने का संदेश देती है हमें गर्व है कि हम भारत के उस छोटे से परदेश शर्याना का हिस्सा है जहां पर 5,160 पहले भगवान श्री कृष्ण ने गीता का उपदेश दिया था गीता के पहले शलोक में ही कुरुक्षेत्र को धर्मशेत्र की संग्या दी गई है इसी धर्म भूमी कृुक्षेत्र में श्री कृष्ण ने करमयोग का संदेश दिया था आपको बता दे कि इस कारिकरम में प्रदेश को एक ग्रिह मंत्री अनिलवीज भी मौजूद रहा है आपको बता दे कि अनिल्वीज अंतराश्टी कीता महत्सों में हिस्सा लेने के लिए आस्टेलिया गए हुए है वहीं बीजेपी के नेता वरिंदर गर्ग को प्रदेश शरकार ने अहम जम्मेदारी दिया वरिंदर गर्ग को दक्षिन हर्याना बिजली वित्रन निगम में इंडिपेंडेंट डायरेक्टर बनाया गया है आपको बता दे कि पंचकुला के रहने वाले वरिंदर गर्ग बीजेपी संगठन में कई पदों पर रहे हैं वरिंदर गर्ग को प्रदेश शरकार ने बड़ी जम्मेदारी दी है हर्याना बिजली वित्रन निगम में उनको जम्मेदारी मिली है और इंडिपेंजेंट डायरेक्टर बनाया है वरिंदर गर्ग दक्षिन हर्याना बिजली वित्रन निगम में इंडिपेंजेंट डायरे वोई खबर जुलाना से है जहां शादीपूर गाओं में एक किसान ने गेहूं की खड़ी साड़े पांच एकड़ फसल पर कमबाइन की जगहरी पर चला दी किसान की बरसाद के कारण फसल खराब हो गई थी शादीपूर गाओं के निवासी किसान संदीप ने बताया कि उसने 27,000 के प्रती एकड़ के हिसाब से 5.5 एकड़ जमीन लेकर यहूं की बिज़ाई की थी लेकिन बरसात के कारण उसकी फसल खराब हो गए श्यतिपूर्टी पोड़ल पर इसका पंजिकरन भी करवा दिया लेकिन कोई भी पच्वारी गिरदावरी के लिए नहीं पहुँचा तो किसान ने फसल को कच्वाने के लिए कमबाइन लगा दी किसान को बरसात में काफी नुकसान हुआ है उसे आर्थिक संकर से होकर गुजरने पर मजबूर होना पड़ रहा है वहीं भारते किसान यूनियन की मांगगा है कि किसानों की खराब होई फसलों का जल्द से जल्द मौज़ज़ा देताकि उन्हें हो रहे नुकसान से ह्चुटकारा मिल सके भाक्यू की मांग है कि किसान को 35,000 उप्रती एकड के हिजाब से मुआउचा दिया जाए इसलिए पर तुदी रेप्रेश लुआ है भाई सबस्टी तो आप मुआचा वगा कुछ नी मिला भाई सबस्टी पर्टल पर करवा रहा रहा है कि पर देखो सरकार देखो के कोई आया करदार के लिए कोई गरदार करनी आप अब बुलेटिन है फिलहाल वक्त एक ब्रेक का है रुकते हैं कुछ पलो के लिए